नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ मनीषा और मेरे channel the flavour of life में आपका स्वागत है। आज की मेरी रेसिपी है Stuffed Monaco sev पूरी। इसके इंग्रेडिएंट्स हैं दो आलू, बॉयल आलू है जिसे छील के मैश कर लिया है मैंने, हाफ क्यूक्यूम्बर, एक प्याज, दोनों को फाइन चॉप कर लिया है, इमली की चटनी है, ग्रीन चटनी है, दो हरी मिर्चें हैं, इसे भी फाइन चॉप कर लिया है, फ्रेश धनिया की पत्ती है, फाइन चॉप कर लिया है, भुना हुआ जीरा का पाउडर, काला नमक, टोमेटो केचप, ये सेव है, साथ ही ये Monaco बिस्किट्स हैं और chaat masala, black pepper powder और वाइट सॉल्ट है। आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले मैंने एक बड़े से बॉल में अपनी सारी चीज़ों को ट्रांसफ़र किया है, जैसे आलू, जितनी भी चीज़ें हमने रखी है उसे धीरे धीरे करके ट्रांसफ़र किया है। ये बहुत इजी और फास्ट स्नैक्स है और इवनिंग स्नैक्स के लिए बहुत अच्छा है। आप किसी भी किट्टी के लिए इसे फट से बना सकते हैं और ये है काफ़ी हेल्दी भी है। प्लस आप सब्जियां जो भी हैं आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं। आप इसमें पीस या कॉर्न या शिमला मिर्च, कुछ भी जो आपकी पसंद की सब्जी हो वो ऐड कर सकते हैं। बच्चों की छोटी छोटी भूख के लिए सबसे अच्छा ऑप्शन है ये। मतलब बच्चों को तो हमेशा थोड़े थोड़े टाइम पे भूख लगती रहती है, तो ये फटाक से बन जाता है। बस मैंने सारी चीज़ों को ट्रांसफ़र कर लिया है। अब उसके बाद मैं इसमें भुना हुआ जीरा का पाउडर, इसमें ही मैंने चाट मसाला और गोलकी का पाउडर मिला लिया था और साथ में हरी चटनी डाला है और साथ ही मीठी चटनी भी डाला है और उसके बाद इनको अच्छे से मिक्स कर लिया है। बहुत बार मेरे पास घर में अगर चना पड़ा होता है तो मैं उसे भी बॉईल करके इसमें डाल लेती हूँ। आलू का जो भी टेस्ट आपको पसंद है आप वैसा रख सकते हैं। और बस ये सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है मैंने और अब हम इसे अपने बिस्किट पे इसकी टॉपिंग लगाएंगे। देखिए कैसे लगाना है वो भी मैं दिखा देती हूँ। एक बिस्किट का पार्ट हमें लेना है और उसके बीच में हमें अच्छे से फिलिंग को सब तरफ लगाना है, कुछ इस तरह से। अच्छे से मिक्सचर को थोड़ा ज़्यादा लेकर के भरें ताकि खाने में इसका टेस्ट आए और सब तरफ से साइड से निकले नहीं। और दबा दबा के मैं अच्छे से बिस्किट के ऊपर इसकी टॉपिंग कर रही हूँ।
और इसके ऊपर दूसरा बिस्किट लगाऊँगी और इसके किनारों को भी एडजस्ट कर लूँगी। बस ये इस तरह से तैयार हो जाता है। इसी तरह से हमें सारे बिस्किट्स का बना लेना है। उसके बाद देखिए मैं दूसरा भी बना के दिखा रही हूँ। बस इसको बनाने में कुछ तो है नहीं, फट से ये बन जाता है और इसी तरह से मैंने दूसरा भी बना लिया है। और आप जितना चाहें उस हिसाब से बना लें। बस इसे बनाने के बाद मैंने साइड से सॉस की थोड़ी थोड़ी कोटिंग की है। सॉस की कोटिंग करने का बेसिकली मकसद बस इतना ही है कि जो इसके किनारे हमें सेब लगाने हैं, वो चिपक जाए। अगर आप सॉस यहाँ पे यूज़ नहीं करने चाह, करना चाहते तो आप अपना वो जो इमली का चटनी है या ग्रीन चटनी है, किसी भी चीज़ की कोटिंग कर लें ताकि जो सेव है वो उसे चिपकाने में दिक्कत ना हो। बस ये इस तरह से रेडी है। इसी तरह से हम अपने सारे बिस्किट्स को तैयार कर लेंगे और ये Stuffed Monaco sev पूरी तैयार हो गया। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, दूसरों के साथ शेयर करें, सब्सक्राइब करें, press the bell button. Thank you for watching. Bye.